हाय गाइस, मैं हूं Dr. Aanchal Panth, dermatologist, और आप मुझे देख रहे हो OnlymyHealth पर। आज मैं आप लोगों को एक सिंपल skincare routine के बारे में बताने वाली हूँ। आप ऐसे क्या चीज़ यूज़ कर सकते हो अपने skin में ताकि आपकी skin हेल्दी और ग्लोई रहे बिना ज़्यादा पैसे खर्च किए। शुरू करने से पहले अगर आप नए व्यूअर हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस कीजिए। हम बहुत सारे skin और हेयर रिलेटेड वीडियोस लाने वाले हैं जिससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो शुरू करते हैं। तो एक सिंपल skincare routine में क्या-क्या होना चाहिए। पहले तो हम इसको डिवाइड करेंगे मॉर्निंग रूटीन और नाइट टाइम रूटीन। तो सुबह उठ के आप एक जेंटल क्लेंजर से अपना चेहरा धोगे। अगर आपकी skin बहुत ड्राई है तो आप सिर्फ पानी से भी अपना चेहरा धो सकते हो और सुबह का क्लेंजर स्किप कर सकते हो। उसके बाद आप इस्तेमाल कीजिए थ्री फोर ड्रॉप्स एक एंटीऑक्सीडेंट सीरम का। वो हो सकता है आइदर विटामिन सी और पिक्नोजेनॉल। ये दोनों में से कोई सा भी सीरम आप ले सकते हो और इसके तीन चार बूंद अपने पूरे चेहरे और गर्दन में लगा सकते हो। तो ये सीरम के बाद आप इस्तेमाल करोगे एक मॉइस्चराइज़र। अगर आपकी ड्राई skin है तो आप एक क्रीमी मॉइस्चराइज़र इस्तेमाल करोगे। अगर आपकी ऑयली skin है तो आप एक जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र इस्तेमाल करोगे। ये मॉइस्चराइज़र लगाने के दो तीन मिनट के बाद आप सनस्क्रीन लगाओगे। सनस्क्रीन आप ज़रूर चेक करना कि उसकी S P F at least thirty हो। अगर आपके skin में बहुत सारे काले दाग है, धब्बे हैं या आपकी skin बहुत जल्दी टैन हो जाती है तो आप एस पी एफ फिफ्टी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपकी ड्राई skin है तो आप क्रीमी लोशन बेस्ड फॉर्मुलेशन इस्तेमाल कीजिए सनस्क्रीन का। अगर आपकी ऑयली skin है तो आप जेल बेस्ड सनस्क्रीन इस्तेमाल कर सकते हो। तो बस इतना सिंपल स्टेप से आपका मॉर्निंग का skincare routine काफ़ी अच्छा बन जाएगा और इससे आपकी skin प्रोटेक्टेड रहेगी और आपकी skin में दाग धब्बे भी आने कम लगेंगे। तो सिर्फ एक क्लेंजर, एक सीरम, एक मॉइस्चराइज़र और सनस्क्रीन से आपका मॉर्निंग रूटीन कंप्लीट है। अब बात करेंगे night time skin care routine का। तो रात में पहले तो आप अपने चेहरे को अच्छे से धोगे। इस स्टेप को आप थोड़ा ज़्यादा टाइम दोगे रात को, क्योंकि जो भी आपने सनस्क्रीन इस्तेमाल किया है उसको ब्रेक करना और जो भी आपके skin में मेकअप है उसको भी ब्रेक करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो आप कोई सा भी फेस वॉश और या फोमिंग फेस वॉश इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप ऐसे वाटरप्रूफ सनस्क्रीन यूज़ करते हो या बहुत सारा मेकअप इस्तेमाल करते हो तो आप मिसेलर वाटर से पहले अपना चेहरा धोए, उसके बाद फिर फेस वॉश से अपना चेहरा धो सकते हो। चेहरा धोने के बाद अच्छे से skin को ड्राई कीजिए, फिर आप इसमें लगाइए रेटिनॉल बेस्ड सीरम या क्रीम। अगर आपकी skin ऑयली है तो आप सीरम इस्तेमाल कर सकते हो, अगर आपकी skin थोड़ी सी ड्राई टाइप में है तो क्रीम इस्तेमाल कर सकते हो। रेटिनॉल अपने skincare routine में ज़रूर इस्तेमाल करें। रेटिनॉल से आपके फाइन लाइंस और रिंकल्स थोड़े से कम हो जाएंगे, जो डार्क स्पॉट्स है वो भी कम हो जाएगा। और रेटिनॉल एक एकदम प्रूवन इंग्रेडिएंट है जो आपके skin की एजिंग को थोड़ा स्लो करेगा। तो ये एक अच्छा तत्व है अपने skincare routine में, तो इसको आप ज़रूर इंक्लूड कीजिए। रेटिनॉल लगाने के बाद अगर आपके दाग धब्बे हैं तो वहाँ पे आप स्पॉट ट्रीटमेंट कर सकते हो आइदर अल्फा आर्बुटिन या कोजिक एसिड क्रीम से।
अगर आपके मुहासे है तो आप सैलिसिलिक एसिड सीरम इस्तेमाल कीजिए और रेटिनॉल स्किप कीजिए। तो ऐसे थोड़ा सा आप अपने skincare routine को ट्वीक कर सकते हो, थोड़ा सा बदलाव ला सकते हो उसमें अपने skin रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो मान के चले कि जैसे आपके अगर का, ज़्यादा काले धब्बे हैं तो आप कोजिक एसिड या आर्बुटिन सीरम इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपकी ड्राई skin है तो आप सेरामाइड बेस्ड क्रीम्स इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपकी ऑयली और एक्ने प्रोन skin है तो आप सैलिसिलिक एसिड इस्तेमाल कर सकते हो या आप रेटिनॉल क्रीम्स भी लगा सकते हो। ये सब के बाद आप इस्तेमाल करोगे एक मॉइस्चराइज़र। एक अच्छा सा मॉइस्चराइज़र बहुत इंपॉर्टेंट है night time skin care routine में। आप ज़रूर एक अच्छा सा लेयर मॉइस्चराइज़र का लगा के ही सोएं, क्योंकि आप एसी ऑन करके सोते हो उसकी वजह से भी skin बहुत ड्राई हो सकती है और जब आप सुबह उठते हो तो आपको लगेगा कि skin थोड़ी खींची खींची लगती है। और क्योंकि हमारे skin ओवरनाइट रिपेयर करती है तो आप चाहोगे कि इसमें अच्छे से एक बैरियर मेंटेन रहे, तो आप ऐसे सेरामाइड बेस्ड मॉइस्चराइज़र्स या हाइलुरोनिक एसिड बेस्ड मॉइस्चराइज़र इस्तेमाल कर सकते हो अपने पूरे चेहरे में। इसका अच्छा सा लेयर लगा के आप सोए। बस आप इतना भी करोगे आपकी skin काफ़ी अच्छी रहेगी। आपको बहुत महंगे products इस्तेमाल करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बस आप ये कि एक दो की इंग्रेडिएंट्स नोट कीजिए और उस हिसाब से आप products यूज़ कर सकते हो। तो आपको एकदम महंगी ten step skin care routine नहीं चाहिए आपकी skin को हेल्दी और ग्लोई रखने के लिए। बस ये सिंपल स्टेप्स भी आप फॉलो करोगे तो आपकी skin काफ़ी अच्छी रहेगी। मैं आशा करती हूँ आपको ये video अच्छा लगा और इससे कुछ सीखने को मिला। हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बाकी skincare और हेयर केयर रिलेटेड वीडियोस के लिंक्स भी डालेंगे, आप उनको ज़रूर देखें। हमारा ये video देखने के लिए शुक्रिया।